इकोसिस्टम में नया अपडेट आया है, उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने चेक कर लिया होगा, पढ़ लिया होगा। अगर नहीं चेक किया है तो चेक कीजिए, पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट दिया गया है। हम सभी जानते हैं यस्टरडे ग्लिचेस के बारे में, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे रोल बैक के रिगार्डिंग यहाँ पे अपडेट आया है। आप बहुत ही ध्यान से पढ़िए। फिलहाल यहाँ पर मैं एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। यहाँ पे अपडेट दिया गया है friends, while making some essential updates to our ecosystem, then some data structure got tangled and you probably seen some incorrect data in your account. मतलब onpassive टीम का यहाँ पर कहना है कि हमारे इकोसिस्टम में कुछ आवश्यक अपडेट करते समय, कुछ काम करते समय कुछ डेटा स्ट्रक्चर उलझ गया है, इसलिए आपने अपने ओएस अकाउंट में कुछ इनकरेक्ट डेटा देखा है। So our teams moved swiftly in action with a sense of urgency, यानी कि हमारी टीमें अर्जेंसी की भावना के साथ तेजी से एक्शन में आगे बढ़ गई हैं। अर्जेंसी की भावना मतलब यस्टरडे जो हम लोगों ने अपने अकाउंट में ग्लिचेस को देखा है, तो ये सारी चीज़ें पता चलने के बाद जो हमारी टीम है, onpassive टीम, टेक्निकल टीम, तो वो सभी लोग तत्काल, अर्जेंसी मतलब तत्काल, इमीडिएटली हमारी onpassive टीम ने एक्शन लिया, यानी कि ग्लिचेस की रिगार्डिंग काम करना स्टार्ट कर दिया। And tech executives advised to pause payments and withdraw in the process, यानी कि टेक एग्जीक्यूटिव्स ने पेमेंट्स को एंड विड्रॉ को रोकने की सलाह दी ताकि और भी दिक्कत ना हो यहाँ पे। मतलब कार्ड पेमेंट्स को उसी समय डिसेबल कर दिया गया। But fortunately that has been resolved and all data is rolled back under 24 hours time, यानी कि सौभाग्य से इसका समाधान हो गया है, रिजॉल्व कर लिया गया है और सारा डेटा 24 आवर्स के अंदर वापस आ जाएगा, बैक आ जाएगा। जैसे पहले आपका अकाउंट दिखता था उसी प्रकार से आपका अकाउंट 24 आवर्स के अंदर हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसका जो समाधान है वो मिल गया है, मतलब रिजॉल्व कर लिया गया है। And over the next few hours we will be conducting quality assurance testing and running script, मतलब अगले कुछ घंटों में हम क्वालिटी एश्योरेंस टेस्टिंग करेंगे एंड स्क्रिप्ट चलाएंगे ताकि हमारा जो डेटा है वो 24 आवर्स के अंदर वापस आ सके, जिस प्रकार से पहले हमारा अकाउंट था उसी प्रकार से हो सके friends. And if all clear will push it to live production. And यहाँ पर कुछ गुड न्यूज़ भी दिया गया है, यहाँ पर बताया गया है, मोबाइल ऐप के रिगार्डिंग बताया गया है, if all goes well today Friday September 15 2023, then we will officially launch O-Connect mobile app on both Apple's App Store and Google Play Store। यानी कि यदि सब कुछ ठीक रहा तो आज फ्राइडे 15 सितंबर 2023 को हम एप्पल के app store and Google Play Store दोनों पर ऑफिशियली ओ कनेक्ट का मोबाइल ऐप लॉन्च करेंगे। And strongly recommended to only click on the prospective app from your ecosystem while logged from your device, यानी कि यहाँ पर स्ट्रांगली रिकमेंड किया जाता है कि अपने डिवाइस से लॉगिन करते समय या फिर लॉगिन करने के बाद केवल अपने इकोसिस्टम से ही संभावित ऐप पर क्लिक करें, यानी कि वहाँ पर जो डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया जाए ओकन मोबाइल ऐप को, तो आपको अपने इकोसिस्टम के ज़रिए ही डाउनलोड करना है, जिसके बारे में हमने कई बार रिपीट कर दिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से समझ चुके हैं। Because we are not responsible for any other sources, हम किसी अदर सोर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं। तो ओकन मोबाइल ऐप को इकोसिस्टम के जरिए ही डाउनलोड करना है, इतना ध्यान रखिए फ्रेंड। जब भी आएगा, उम्मीद है कि आज आ जाना चाहिए, मे बी कल मॉर्निंग में आ जाए, तो ध्यान रखिए, चेक करते रहिए, जब भी आ जाए तो आपको डाउनलोड करना है। Because our only source is OnPassive ecosystem, हमारे इन्फॉर्मेशन का जो सोर्स है, मतलब जहां से हमें इन्फॉर्मेशन लेना है, रियल इन्फॉर्मेशन लेना है, वह है onpassive ecosystem. onpassive ecosystem में ही रियल इन्फॉर्मेशन आएगा, जो कुछ भी अपडेट आना होगा तो वो सभी अपडेट हमारे onpassive इकोसिस्टम में ही आएगा, जिसके अनुसार हम सभी को लगातार आगे बढ़ते रहना है। और लास्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आप सभी को बताना चाहता हूँ फ्रेंड, काफ़ी लोगों का ये प्रॉब्लम हुआ है, अकाउंट के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम हुआ था, तो काफ़ी लोगों ने टिकट रेस कर दिया है। जिन्होंने कर दिया अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपने जो काम करना था कर दिया। लेकिन जिन लोगों ने टिकट रेज नहीं किया है, अकाउंट के रिगार्डिंग जो भी आपको ग्लिच दिखा है, जो भी प्रॉब्लम आपको दिखा है, अगर आपने टिकट रेज नहीं किया है तो यहाँ पर मेरा सलाह है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब आपको टिकट रेज करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि कंपनी ने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है, जो करना है कंपनी को लगातार कर रही है, जो कुछ भी होना होगा, मतलब जो डेटा हमारा बैक आने वाला है वो बैक आ जाएगा। अगर टिकट रेज करना होता तो कंपनी हमें इन्फॉर्म करती, क्योंकि कंपनी को सब कुछ पता है, जो भी यस्टरडे हुआ है, जो भी टेक्निकल ग्लिच, जो सारी चीज़ें हैं, तो जो कुछ भी हुआ है उसके बारे में एज सर टीम सब कुछ जानता है। तो अगर ऐसा कुछ करना होता, टिकट रेज करना होता, मतलब कुछ हमें अपना डिटेल भेजना होता, तो यहाँ पर कंपनी हमें इन्फॉर्मेशन ज़रूर देती। अगर यहाँ पर इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है तो हमें यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट वेट कीजिए फ्रेंड्स, इंतज़ार कीजिए। उम्मीद करता हूँ कि नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर हमारा डेटा रोल बैक कर दिया जाएगा, मतलब वापस आ जाएगा। जिस प्रकार से हमारा अकाउंट पहले था उसी प्रकार से हो जाएगा। जिनके अकाउंट में कुछ ग्लिच वगैरह दिख रहा है तो वो सब कुछ ऑटोमेटिकली ओके हो जाएगा। इस अपडेट के अनुसार ऐसा ही लग रहा है। तो आप वेट कीजिए, इंतजार कीजिए, आपको पर्सनली यहाँ पर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ करना होता तो कंपनी हमें यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जरूर देती है फ्रेंड्स। एंड ये सब कुछ कंप्लीट होने के बाद, डन होने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि एक न्यू पॉपअप आएगा, उसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि आपका डेटा रोल बैक कर दिया गया, मतलब वापस कर दिया गया, अब आपका अकाउंट ओके हो चुका है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और उसी पॉपअप में कार्ड पेमेंट्स को लेकर भी इंफॉर्मेशन दिया जा सकता है कि आपका कार्ड पेमेंट्स लाइव हो चुका है, एक्टिव हो चुका है, अब आप कार्ड के थ्रू ओकन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मुझे यकीन है कि एक न्यू पॉपअप आएगा जिसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स पॉपअप में आया हुआ अपडेट। उम्मीद करता हूं कि हर एक पॉइंट आप बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।